निउस स्पॉंसर ड्वाय सुपर 35 कोचिंग इस्टिटूट रिवा तब दीपक विपक्ष की भूमिका में हर बार आगे आकर पार्टी को नेतित देते रहें दीपक सिंग ओबी सी वर्ग से आने के कारण कमलनात के बयान के बाद दीपक सिंग को महापौरपत का प्रबल दावेदार माना जा रहा था आएए आपको सुनाते हैं दीपक सिंग ने क्या कहा आज ये प्रिस्वार्ता इसलिए बुलाई गई है मैं दीपक सिंग उपाध्यच जिला कॉंग्रेस कमेटी रिवा आज मैं कॉंग्रेस से प्राथमिक सदस्ता और कॉंग्रेस के सभी पदों से इस्तीफा दे रहा हूं और इसमें किसी का दवाव नहीं है मैं अपनी सिच्छ अनुसार दे रहा हूं में कारण जो है जिस तरह से पार्टी में आप लोग देख रहे हैं न कोई अनुसासन है और पार्टी प्राइवेट कंपनिया चला रहे हैं व्यक्ति विशेश लोग इस पार्टी में अपने हिसाब से पार्टी को चला रहे हैं जिसमें पार्टी के अन्तिम छोर के व्यक्ति को अन्तिम छोर के कार्यकरता के लिए कोई जगह नहीं संगठन चया आप उपर से ले लें प्रदेश से ले लें जिलाइस्तर पे ले लें संगठन यहाँ पे है ही नहीं यहाँ पे बैक्ति विसेश लोग जो उनकी चाटी कारिता करते हैं जिनका पार्टी के लिए कोई योगदान नहीं है ऐसे लोगों को पार्टी में अच्छे पदों से सुसूभित किया जाता है और उन्हीं को सारी अथोर्टियां दी जाती है हम लोग क्रांतिकारी लोग हैं आपने लगातार देखा है नगर निगम और ग्राम पंचायतों में लगातार जो यहां के मुद्दे है हमने लगातार विगत दो साल, तीन साल लगातार प्रदर्शान, आंदोलन, धर्ना और लोगों को जोडने का काम की पर यहां पर पार्टी के दौरा नक मुझे कोई बड़ा दाइतो दिया गया ना प्रदेश के अंदर कोई दाइतो दिया गया जिस तरह से हमारे तरह के कारकरताओं की लगाता अफवेलना हो रही है इस पार्टी के अंदर इसी संपकारणों की वज़े से हम सब लोग पार्टी को छोड़ रहे हैं और ऐसे कई लोग जो हमारे लोग हैं पार्टी के लोग हैं काफी दिनों से नराज चल रहे हैं और आने वाले टाइम में मैं आप लोगों को मुबाइल नंबर से लेके उनके नाम भी आपको दूँगा वो सब लोग, लगभग 500 लोग इस पार्टी से नराज चल रहे हैं और ये सब हमारे साथ के लोग आने वाले टाइम में पाटी छोड़ेंगे